चलिए आज हम लोग सूर्यकांत त्रिपाठी द्वारा रचित दान कविता की अगली छह लाइन को भाग दो के अंतर्गत देखते हैं। इसके पहले हम लोगों ने छह लाइन की व्याख्या कर ली थी, उसके बाद की छह लाइन को आज लेते हैं। इस तरह से हम छः छः लाइन करके छोटी छोटी वीडियो बना करके इसको सीखेंगे ताकि आपको उबन ना लगे। तो सबसे पहले चलिए एक एक शब्दों के अर्थ को देखते हैं, फिर पूरी लाइन की व्याख्या देखेंगे। ठीक है, बहुत ही सरल कविता है। तो पहले आइए मेरे साथ एक एक शब्द का अर्थ देखिए। मैं वही रहेगा, प्रातः वही रहेगा, या प्रातः माने सुबह कर लीजिए, प्रातः माने सुबह। पर्यटनार्थ मतलब घूमने, पर्यटनार्थ माने घूमने। चला मतलब गया, चला यानी गया। लौटा वही रहेगा, आ आकर, पुल वही रहेगा, पर वही रहेगा, खड़ा हुआ वही रहेगा। सोचा वही रहेगा। विश्व माने संसार का नियम वही है। निश्चल माने होता है स्थिर या अटल, निश्चल माने निश्चित या अटल। जो वही रहेगा, जैसा वही रहेगा, उसको, इन सब का अर्थ वही रहेगा। वैसा फल देती यह प्रकृति स्वयं, स्वयं माने खुद या स्वतः, सदया माने दया के साथ। सोचने को न रहा कुछ नया, इनमें से किसी का अर्थ नहीं बदलेगा, सेम रहेगा। ठीक है, तो इस तरह से सारे शब्दों के अर्थ को हम लोगों ने देखा। अब इसकी व्याख्या हम लोग करते हैं, ध्यान से सुनिए। इस पद्यांश में निराला जी कहते हैं, मैं सुबह मैं सुबह सुबह घूमने के लिए गोमती नदी के तट पर गया। देखिए यहाँ पर गोमती नदी आपको जोड़ना पड़ेगा, क्योंकि इसके पहले जो छः लाइन हम लोगों ने व्याख्या की थी उसमें गोमती नदी का जिक्र हुआ था। ठीक है, तो निराला जी कहते हैं, मैं सुबह सुबह घूमने के लिए गोमती नदी के तट पर गया।
और जब, अपने से जोड़िए, और जब लौटा तो आ करके गोमती नदी पर बने पुल पर खड़ा हो गया, खड़ा हो गया। और अपने से जोड़िए, और और सोचने लगा, विश्व का नियम, संसार का नियम कितना अटल है, कितना स्थिर है। जो जैसा करता है उसको उसके कर्म के अनुसार, अपने से जोड़िए, उसके कर्म के अनुसार वैसा ही फल, वैसा ही फल प्रकृति स्वयं दया के साथ देती है। यह प्रकृति स्वयं सदया दया के साथ देती है। यहाँ पे थोड़ा आगे पीछे करना पड़ेगा। इसमें सोच, इसमें अपने जुड़ी, इसमें सोचने के लिए, इसमें सोचने के लिए कुछ भी नया नहीं है। बहुत ही सरल है, ठीक है। फिर से चलिए एक बार सारे अर्थों को हम लोग देख लेते हैं। फिर से एक बार देखिए, कवि निराला जी कहते हैं, मैं सुबह सुबह घूमने के लिए गोमती नदी के तट पर गया और जब लौटा तो आ कर के गोमती नदी पर बने पुल पर खड़ा हो गया और सोचने लगा, विश्व का नियम कितना अटल है या विश्व का नियम कितना स्थिर है। दोनों में से एक कोई लिख लीजिए। जो जैसा करता है उसको उसके कर्म के अनुसार वैसा ही फल यह प्रकृति स्वयं दया के साथ देती है। इसमें अपने जोड़िए, इसमें सोचने के लिए कुछ भी नया नहीं है। ठीक है, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। कल इसके आगे की छह लाइन को हम लोग देखेंगे।